नमस्कार, क्विक न्यूज कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मनीष श्रीवास्तव। क्यों Masood Azhar को गिरफ्तार करवाना चाहता है Pakistan? Pakistan ने हाल ही में एक पत्र के जरिए Afghanistan को Masood Azhar का पता लगाने व उसे गिरफ्तार करने के लिए कहा है। इसके साथ ही Pakistan ने मसूद के कुनार और नंगरहार में छिपे होने की आशंका भी जताई है। गौरतलब है कि Pakistan ने यह पत्र तब लिखा है जब शंघाई सहयोग संगठन SCO की बैठक होने वाली है। गौरतलब है कि 15 व 16 सितंबर को होने वाली शंघाई सहयोग संगठन की 22वीं बैठक उज्बेकिस्तान के समरकंद शहर में होने वाली है। हालांकि Afghanistan की तालिबान सरकार ने Pakistan से ऐसे किसी पत्र के मिलने से इनकार किया है। वर्तमान में Pakistan की आर्थिक स्थिति बहुत कमजोर है और माना जा रहा है कि Pakistan ने यह कदम financial action task force FATF की कार्रवाई से बचने के लिए उठाया है। FATF का गठन जुलाई उन्नीस सौ नवासी में पेरिस के जी सेवन समिट में किया गया था, जिसका मुख्य उद्देश्य मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने हेतु उपाय करना था। इसे ग्लोबल फाइनेंशियल वॉचडॉग भी कहते हैं। वर्तमान में इसका मुख्यालय पेरिस में है और इसमें कुल उनचालीस सदस्य देश हैं। वर्ष 2019 में उनचालीसवें सदस्य के रूप में शामिल होने वाला सऊदी अरब FATF का पहला खाड़ी देश है। बता दें, Masood Azhar Jaish-e-Mohammad का सरगना है और भारत में हुए कई आतंकी हमलों के सीधे तौर पर जिम्मेदार है। फिर चाहे वो 1999 का कंधार विमान अपहरण हो, चाहे फिर 2001 की देश की संसद में आतंकी हमला। साथ ही मसूद को यूएन सुरक्षा परिषद ने वैश्विक आतंकी भी घोषित किया हुआ है, जिसके चलते पश्चिमी देशों ने Pakistan पर Masood Azhar को गिरफ्तार करने का दबाव बना रखा है। बताया जा रहा है कि दिसंबर 1999 के कांधार विमान हाईजैक में यात्रियों के बदले Masood Azhar व दो अन्य आतंकवादियों को रिहा किया गया था, जिसके बाद अजहर ने Jaish-e-Mohammad को बनाया था।